हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं SANGEETA स्वागत करती हूं। और इस चैनल के माध्यम से हम लोग SOCIOLOGY के कम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं। आपको मॉर्निंग में जो क्लासेस मिलती हैं सुबह के आठ बजे, उसमें हम लोग कवर करते हैं BIHAR STET, BPSC और झारखंड सहायक आचार्य के SOCIOLOGY के सिलेबस को। और रात के आठ बजे हम लोग कवर कर रहे हैं झारखंड लेडीज सुपरवाइज़र और झारखंड सीडीपीओ के सिलेबस को। तो और आप जिस भी एग्ज़ाम के SOCIOLOGY की प्रिपरेशन क्यों ना कर रहे हो, चाहे वो यूजीसी नेट या जेट का ही एग्ज़ाम क्यों ना हो, इन सभी के नोट्स जो है वो अवेलेबल है। तो नोट्स परचेस करने के लिए आप जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोसेस दिया हुआ है उसको फॉलो कर सकते हैं, या फिर जो कॉन्टैक्ट नंबर है उसमें कॉन्टैक्ट करके आप नोट्स को परचेस कर सकते हैं तथा अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो देखिए, आज का जो हमारा क्लास है, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई हूँ कि मॉर्निंग के क्लास में हम लोग रिवीजन सेशन कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत जो क्लासेस हो चुकी हैं हम लोग उसको फिर से रिवीजन के तौर पर कर रहे हैं, क्योंकि आपका जो BIHAR STET का एग्ज़ाम है वो नज़दीक है, तो रिवीजन करना भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो उसके अंतर्गत हम लोग पाश्चात्य कल समाजशास्त्री में अगस्त कॉम्ट जी को देखे थे। आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे KARL MARX तथा HERBERT SPENCER के, इनसे रिलेटेड किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और कल फिर मॉर्निंग में हम लोग कवर करेंगे इमाइल दुर्खैम जी के संदर्भ में और मैक्स वेबर के संदर्भ में। तो आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है वो आपका सारा ही कंप्लीट होते चलेगा। और चैनल के साथ आप लोग बने रहिए और SOCIOLOGY से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हो, कॉन्सेप्ट्स हो, वो आपको यही क्लियर करवाए जाएंगे। तो चलिए क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। पूछा जा रहा है कि मार्क्स के सिद्धांत में वर्ग चेतना का केंद्रीय तत्व क्या है। ठीक है, यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा है वर्ग चेतना का जो केंद्रीय तत्व है वो क्या है, तो वो हो जाएगा अपने आप के लिए वर्ग। ठीक है, जब कोई वर्ग होता है उसके अंतर्गत चेतना आती है। चेतना आने का मतलब हुआ कि जैसे हम लोग जानते हैं कि जो सर्वहारा और बुजुर्गा वर्ग है, तो सर्वहारा वर्ग को हम आप समझ सकते हैं कि उसके अंतर्गत जो लेबर हो गए, ठीक है, जिनके पास पूंजी नहीं वो सब इसके अंतर्गत आ जाएंगे। तो जब वो देखते हैं कि हमारा, हम जिस प्रकार से सोसाइटी के लिए काम कर रहे हैं या फिर जो कंपनी उसके लिए काम कर रहा है उस हिसाब से हमको वैसा बेनिफिट नहीं मिल रहा है, तो वो अपने हित के लिए जब सोचता है तो वो वर्ग चेतना कहा जा सकता है। KARL MARX के अनुसार वर्ग के लिए सबसे बड़ी अनिवार्यता होती है वर्ग चेतना। ठीक है, वे कहते हैं जब एक धंधे में काम करने वाले लोग संगठित हो जाते हैं और उनमें ये चेतना आ जाती है, उनके अंतर्गत क्या चेतना आएगी कि हम एक ही पैसा में काम कर रहे हैं, एक ही तरह का समूह है, लेकिन आप में वर्ग में है। ठीक है, दूसरे और धंधे में हेरफेर हो सकता है, लेकिन उनमें काम करने वाले व्यक्तियों की हैसियत सामान्य कामगार की होती है और वे सामान्यता को और इस मान्यता के आधार पर चेतना का संगठन बना लेते हैं। तो उनके अंतर्गत जो क्लास फॉर इटसेल्फ आता है, जब अपने आप में वर्ग आता है, अपने लिए वर्ग में वो बदल जाता है, अपने आप में वर्ग जो है वो अपने लिए वर्ग में बदल जाता है और ऐसी स्थिति में वर्ग संघर्ष तीव्र हो जाता है। साम्यवादी समाज की स्थापना का मार्ग जो होता है वो प्रशस्त हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मार्क्स ने समाज में वस्तुपरक रूप में संरचनात्मक आर्थिक असमानताओं की व्याख्या की है, किस रूप में? तो वर्ग के रूप में। नेक्स्ट है कि सर्वप्रथम वर्ग के रूप में इसको हम लोग डिटेल्स में देख लेते हैं। सर्वप्रथम जो KARL MARX जी थे उनका मानना था कि सामाजिक आर्थिक ढांचा का जो परिवर्तन है वो वस्तुगत नियमों से होता है। वस्तुगत नियमों के अनुसार ही यह एक सामाजिक आर्थिक ढांचा दूसरे की जगह लेता है। जैसे मान लीजिए कोई एक फैक्ट्री में काम करने वाले जो लोग हैं उनके अंतर्गत ये चेतना आ जाती है कि हम एक ही पेशे में एक ही तरह का समूह जो है वो बनता है और वो वर्ग फिर अपने आप के लिए वर्ग के अंतर्गत आ जाता है। नेक्स्ट है वर्ग संघर्ष सिद्धांत का प्रतिपादन कौन है? तो वर्ग संघर्ष सिद्धांत का जो प्रतिपादन है वे कौन हो जाएंगे? KARL MARX जी हो जाएंगे। ठीक है, उनका मानना था कि वर्ग संघर्ष जो है ये सामाजिक परिवर्तन लाने वाली एक प्रमुख ताकत होगी। ठीक है, उनका जो घोषणा पत्र था कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, ठीक है, इसमें उन्होंने मार्क्स जो थे वो एंजल्स के अपने विचारों के साथ इसके संदर्भ में वे कार्य किए हैं। नेक्स्ट है कि किसका नाम वर्ग संघर्ष से जुड़ा हुआ है? तो वर्ग संघर्ष किनका जुड़ा हुआ है? KARL MARX जी का। नेक्स्ट है कि मार्क्स के कथा अनुसार वर्ग संघर्ष में किन दो वर्गों के बीच संघर्ष होता है? कौन सा दो वर्ग रहता है? तो पूंजीपति और सर्वहारा के बीच। ठीक है, यहाँ पे बुजुर्गा भी लिखा हुआ रह सकता है। मार्क्स और एंजल्स ने लिखा है कि आजाद तथा दास, कुलीन तथा सामान्य जन, जमींदार एवं सर्फ, ये जिसको कृषि दास बोला जा रहा है, श्रेणी प्रमुख तथा कारीगर, एक शब्द में हम कह सकते हैं शोषक और शोषित एक दूसरे के विरोध लगातार काम करते रहते हैं, निरंतर, कभी दबे रूप में कभी खुले रूप में। प्रत्येक स्तर पर जो मुख्य विरोधी उत्पादन प्रक्रिया के अंतर्विरोध की यहाँ पे पहचान की जाती है। अगर दो वर्ग के बीच एक दूसरे से विरोधी ना हो तो वो स्वतः क्या हो जाएगा, संघर्ष में हो जाएगा। ठीक है, जब कोई काम अगर उनके मत के अनुसार नहीं हो रहा है तो फिर वो काम आगे जाकर क्या हो जाएगा, संघर्ष के रूप में चेंज हो जाता है। फिर उनके अंतर्गत वर्ग चेतना का विकास होता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में, निम्नांकित में से किसने समाज का अध्ययन में बुजुर्ग और सर्वहारा पदों का प्रयोग किया है? तो किनके द्वारा किया गया है? KARL MARX जी के द्वारा। बुजुर्गा ये फ्रेंच भाषा का शब्द है, ठीक है, जिसका कि अर्थ क्या है कि मध्यम वर्ग के नागरिक के लिए इसका शब्द का प्रयोग किया जाता है। इन्होंने समाज के अंतर्गत दो वर्गों का बंटवारा किया था उसके अंतर्गत। नेक्स्ट है कि पूंजी वह धन है जिसका उपयोग श्रमिकों का शोषण करने के लिए किया जाता है। यह कथन किसका है? तो मार्क्स का है। वे बताते हैं कि पूंजी ये एक ऐसा माध्यम है जो कि किसको शोषण कर रहा है, तो श्रमिकों की शोषण कर रहा है। ठीक है, और उन्होंने आधुनिक पूंजीवादी समाज में व्यक्तिगत संपत्ति, ठीक है, जो कि प्राइवेट प्रॉपर्टी, इसमें सबसे अधिक संगठन की बात की थी। लाभ उत्पादन का परम लक्ष्य इसको माना हुआ था। क्वेश्चन नंबर एक पूछा जा रहा है कि किसने कहा है कि प्रतिस्पर्धा पूंजीवाद की एक विशिष्ट आवश्यकता है। ठीक है, प्रतिस्पर्धा जब तक नहीं हो तो पूंजीवादी का विकास नहीं होगा, तो ये KARL MARX जी का कहना है। वे बताते हैं कि प्रतिस्पर्धा जो है ये कंपटीशन या दो या दो से अधिक व्यक्तियों या समूहों के मध्य किसी सीमित वस्तु, अधिकार या सेवा को प्राप्त करने के उद्देश्य से किया जाता है। इसके अंतर्गत अपने उसके कुछ रूल्स होते हैं। और KARL MARX ने जोर देके कह रहा है कि जब तक प्रतिस्पर्धा नहीं हो तो पूंजीवाद का जो विकास है वो हो ही नहीं सकता है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा जा रहा है कि मार्क्स के सामाजिक परिवर्तन संबंधित सिद्धांत में किस मूलभूत अवधारणा का प्रयोग किया गया है। तो मार्क्स ने कौन सा सिद्धांत को यूज किया है? सामाजिक परिवर्तन संबंधित सिद्धांत। इसमें उन्होंने जो अवधारणा का यूज किया है वो है उत्पादन की शक्तियां। क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा जा रहा है कि मार्क्स के सामाजिक परिवर्तन संबंधित सिद्धांत में किस मूलभूत अवधारणा का प्रयोग किया गया है? तो उत्पादन की शक्तियों का प्रयोग किया गया। मार्क्स के अनुसार सामाजिक संरचना के दो तत्व होते हैं, अधो या आधारभूत संरचना जिसको कि सब स्ट्रक्चर बोला जा रहा है, और अधि संरचना या आश्रय संरचना जिसको कि सुपर स्ट्रक्चर बोला है। समस्त उत्पादन प्रणाली जो है इसको आधारभूत संरचना माना है। समाज के अन्य अंग जैसे सरकार हो गए, धर्म, परिवार, आदर्श, दर्शन इत्यादि, ये सभी आश्रय संरचना कहा जाता है। मार्क्स ने कहा है कि उत्पादन प्रणाली ही समस्त सामाजिक व्यवस्था की क्या है, तो ये एक इसकी आधारशिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने सामाजिक उद्विकास के आर्थिक निर्णयवाद का सिद्धांत दिया है? सामाजिक उद्विकास के आर्थिक निर्णयवाद का सिद्धांत किनके द्वारा दिया गया है? तो KARL MARX जी के द्वारा दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आर्थिक निर्धारणवाद के संदर्भ में अपने सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो KARL MARX ने। आप इसको ऐसा भी याद कर सकते हैं कि KARL MARX जो है वो आर्थिक क्षेत्र से संबंधित बात करते हैं। नेक्स्ट है कि धर्म जनमानस के लिए अफीम है, यह किनके द्वारा कहा गया है? तो KARL MARX जी के द्वारा कि बोलते हैं कि मनुष्य जितना ईश्वर में विश्वास रखेगा उतना ही स्वयं से क्या होता जाएगा, दूर होते जाएगा। उन्होंने कहा है कि धर्म क्या है, जनता के लिए अफीम है। लोग स्वयं और अन्य मानवों पर किए गए अन्याय एवं असमानता को ईश्वर की इच्छा के रूप में स्वीकार प्राप्त करते हैं और उसके परिणाम स्वरूप दमन के विरुद्ध प्रतिरोध कम हो जाता है। धर्म बाद के जीवन के सुकर होने का विश्वास दिलाता है। मार्क्स का विचार है कि धर्म क्या है, असमानता एवं शोषण के विरुद्ध बगावत की संभावना को कम कर देता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धर्म जनता के अफीम है, ये किनके द्वारा बोला गया है? तो KARL MARX जी के द्वारा, वही रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि उत्पादन प्रक्रिया में KARL MARX के अनुसार अधिकतम भूमिका किसकी होती है? जब उत्पादन कोई चीज़ का होता है तो अधिकतम भूमिका किसकी होगी? तो मशीनी उपकरणों का होगा। KARL MARX जी का मानना था कि श्रमिकों और पूंजीपति के बीच संघर्ष केवल आर्थिक लाभ को लेकर ही नहीं होता। उन्होंने पूंजीवाद के अंतर्गत मशीनी उत्पादन की भूमिका पर भी जोर दिया है। जो जो मशीनों ने उत्पादन प्रक्रिया में पाँव जमाना शुरू कर दिया, वैसे वैसे श्रमिकों की जो सामाजिक संबंध थे उनमें भी बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला, क्योंकि मशीन का एक पुर्जा मात्र मशीन क्या है, एक पुर्जा मात्र बनकर रह गया, मशीन ही अब अधिकांश काम करती रहेंगे। मनुष्य जो है वो मात्र केवल इसके परिचालक रह गए हैं। पहले कोई काम करने में जब दस लेबर का जरूरत पड़ रहा था तो वो एक मशीन उस काम को कम समय में कर दे रहा है। तो ये सब चीज़ उन्होंने बताया है, जिससे क्या होगा कि मानव का श्रम से अलगाव हो गया है। ठीक है, कोई भी चीज़ हर एक क्षेत्र में आप, आप उसको घर में देख सकते हो, बाहर में देख सकते हो, हर चीज़ में क्या हो, क्षेत्र में क्या हो जा रहा है, श्रम का जो वो अलगाव हमें देखने को मिल रहा है। हर एक चीज़ अपना सब सुविधा के अनुसार अपना लाइफ स्टाइल को चेंज कर ले रहा है और किस पर डिपेंडेंट होते जा रहा है तो मशीनों पर होते जा रहा है। ठीक है, जहाँ कपड़े से हाथ धो, कपड़े को हाथ से धोया जाता था, वॉशिंग मशीन का यूज़ हो रहा है। ठीक है, मसाला फिर सिलबट्टे का यूज़ होता था, उसमें मिक्सर का यूज़ होता था। ये सब क्या मशीनों का प्रभाव ही है। ठीक है, कि मनुष्य को क्या कर रहा है, श्रम से दूर करते जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीगल और मार्क्स दोनों ने निम्न में से कौन सी अध्ययन पद्धति प्रयुक्त की थी? तो हीगल और मार्क्स दोनों थे वो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद के सिद्धांत के थे, तो दोनों ही द्वंद्ववाद की पद्धति को अपनाई थी। मार्क्स और एंजल्स ने हीगल के द्वंद्ववाद को उसकी आदर्शात्मकता खोल से निकालकर उसे भौतिकवादी जामा पहने, यानी उसको ड्रेस पहनाया था। इस बात को स्वीकार करते हुए मार्क्स स्वयं कहते हैं दास कैपिटल में कि उनके प्रथम जो खंड था। और आज का आप लोगों का क्वेश्चन है कि दास कैपिटल की रचना किसने की। आप लोग वीडियो को देखते हैं, सही ढंग से देखते नहीं या समझते नहीं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि आप लोग से जो क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोग उसका आंसर क्यों नहीं देते। कल के रात के क्वेश्चन में मैंने आपसे पूछा कि एम एन श्रीनिवास जी का जो पुस्तक है the the religious and Coorgs of South India, ठीक है, the process and religious among the south of Coorgs India, इसका रचना काल क्या है। ठीक है, हम ईयर बोल रहे कि इस ईयर में इस बुक की रचना की है, तो आंसर अभी तक किन्हीं का भी नहीं आया है। आंसर आने से मैं ज़रूर उनका नेम आज के क्लास में लेती। और आज का आप लोगों का क्वेश्चन है कि दास कैपिटल की रचना किस साल की गई है, तो उसको आप लोग आंसर दीजिए, मैं आंसर को पिन करूँगी और उनका जो कमेंट है वो मैं रात के आठ बजे क्लास में उनका नेम भी लूँगी, तो आप लोग ज़रूर एक बार इसको कमेंट करके बताइए।
ठीक है, तो दास कैपिटल का जो प्रथम खंड था उसके उसमें वो द्वितीय जर्मन संस्करण के आमुख में लिखते हैं और उनके साथ कौन थे? हीगल महोदय थे। यह द्वंद्ववाद जो थे वो सिर के बल खड़ा था। ठीक है, हीगल का जो द्वंद्ववाद था वो सिर के बल खड़ा था, उसको उन्होंने क्या किया, सीधा किया है। ठीक है, और उसको उलटकर वो पैरों के बल सीधा कर दिया है। दास कैपिटल में मार्क्स कहते हैं कि मेरा द्वंद्ववाद पद्धति हीगलवादी पद्धति से न केवल भिन्न है बल्कि उसका ठीक उल्टा है। ठीक उल्टा इसकी बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रम शक्ति और श्रम पूर्ति के हानिकारक प्रभावों को से कौन सा नहीं है? बोला जा रहा है श्रम शक्ति और श्रम पूर्ति के हानिकारक प्रभावों में कौन सा नहीं है? तो वर्ग संघर्ष तथा बेरोजगारी में कमी, कमी ये इसका प्रभाव नहीं है। वर्ग संघर्ष तथा बेरोजगारी में कमी आना श्रम शक्ति और श्रम पूर्ति का एक सकारात्मक पक्ष है, जबकि गरीब तथा अमीर के बीच अंतर को बढ़ना समाज के लिए हानिकारक है। श्रमिकों के कार्य की दशाएं प्रभावित होने से उनका रोजगार प्रभावित होता है। अंततः गरीबों का जो कारण क्या बन जाएगा, राष्ट्रीय स्तर पर इसकी जो उग्रवादी प्रवृत्ति है इसको बढ़ावा मिलता है। नेक्स्ट हमारे थिंकर है, इतना दूर तक हम लोगों ने KARL MARX को देखा था, फिर हम लोग HERBERT SPENCER से रिलेटेड देखेंगे। तो HERBERT SPENCER से बोला जा रहा है कि औद्योगिक समाज का प्रयोग समाज के वर्गीकरण में किसने किया? देखिए औद्योगिक समाज किन किन के बात की गई है, तो स्पेंसर जी के द्वारा की गई है। स्पेंसर ने आधुनिक समाज के तीन चरण बताए थे। ठीक है, कितने चरण बताए थे? तो उन्होंने सबसे पहले ही तो ये बात की जो सामाजिक उद्विकास की जो प्रक्रिया है ये कुछ निश्चित स्तरों से यानी स्टेजेस से होकर गुजरती है। इस प्रक्रिया के दौरान समाज का सरल स्वरूप जटिलता को प्राप्त कर लेता है। स्पेंसर जी के अनुसार आधुनिक समाज तीन चरणों से गुजरा है। वे तीन चरण कौन-कौन से हैं? आदिम, बर्बर और औद्योगिक। ठीक है, आदिम को प्रिमिटिव बोला जा रहा है, बर्बर को सेवेज सोसाइटी बोला जा रहा है और औद्योगिक को इंडस्ट्रियल। तो स्पेंसर ने आधुनिक समाज को तीन चरण, स्पेंसर आधुनिक समाज के कितने चरण बताए हैं? तीन चरण बताते हैं। नेक्स्ट है कि HERBERT SPENCER ने किससे प्रेरित होकर सामाजिक समझौते का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो HERBERT SPENCER जो थे वो चार्ल्स डार्विन के जैविकीय उद्विकास से प्रभावित होकर सामाजिक संरचना एवं विभिन्न अंगों तथा प्रकार्यों के बीच पाए जाने वाले परस्पर निर्धारित के संबंधों की व्याख्या की थी। प्रश्न का जो प्रारूप था वो थोड़ा त्रुटिपूर्ण था, ठीक है, जो क्वेश्चन ये पूछा गया था। तो HERBERT SPENCER ने सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत का प्रतिपादन किया है, न कि सामाजिक समझौते का। यहाँ पे सामाजिक समझौता पूछा जा रहा है, ठीक है, सामाजिक उद्विकास के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो सामाजिक समझौता जो है इसके विचारक आपके हॉब्स, लॉक्स तथा रूसो। ये चीज़ भी हमें जानना होगा कि सामाजिक समझौते का सिद्धांत किनके द्वारा किया गया, हॉब्स, लॉक्स और रूसो, और सामाजिक उद्विकास HERBERT SPENCER। समाज के उद्विकास का सिद्धांत किसने दिया है? HERBERT SPENCER। वही रिपीटेड क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, किसके अनुसार जीवधारी प्राणी की तरह समाज का विकास सरल से जटिल रूपों में होता है? ठीक है, जीवधारी के बाद कौन कर रहे हैं? HERBERT SPENCER कर रहे हैं। और वो किससे प्रभावित थे? तो डार्विन से प्रभावित थे। उनको डार्विन का बुलडॉग भी बोला जाता है। ठीक है, उन्होंने डार्विन के प्राकृतिक चयन और योग्यतम का जीवन, ठीक है, नेचुरल सिलेक्शंस और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के सिद्धांतों से सामाजिक जीवन की एक एकीकृत सिद्धांत को बनाने में उसको उपयोगी पाया है। HERBERT SPENCER का दृष्टिकोण सामाजिक विकास की अवधारणा पर आधारित था। उनका मानना था कि सभी समाज सरलता से जटिलता की ओर परिवर्तित होती है। डार्विन के विकास के सिद्धांत के तर्कगत साम्यताओं के कारण स्पेंसर के समाज के विकास से संबंधित विचारों को सामाजिक डार्विनवाद के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, उनके थ्योरी को, HERBERT SPENCER के थ्योरी को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि HERBERT SPENCER जी के अनुसार सामाजिक क्रम विकास की कुंजी क्या है? तो प्राकृतिक चयन है। इसकी कुंजी क्या हो जाएगी? प्राकृतिक चयन। नेक्स्ट है कि इंग्लैंड के विख्यात समाजशास्त्री का मत है कि मानव समाज की व्याख्या ठीक उसी प्रकार से की जा सकती है जिस प्रकार से डार्विन ने पृथ्वी पर जीवन के उद्गम एवं विकास की व्याख्या की है। तो ये बात कौन करते हैं? HERBERT SPENCER जी कहते हैं। नेक्स्ट है कि समाज की संरचना की बात कहने वाले प्रथम विचारक कौन थे? तो HERBERT SPENCER थे। HERBERT SPENCER की पुस्तक system of consanguinity and affinity को सामाजिक संरचना का प्रथम मानव शास्त्रीय अध्ययन माना जाता है। समाजशास्त्र में संरचना एवं प्रकार्य जैसे शब्दों का प्रयोग प्रथम श्रेय किनको जाता है? HERBERT SPENCER को जाता है। स्पेंसर का मानना था कि समाज की तुलना शरीर से कर हम आसानी से उसको समझ सकते हैं। एमाइल दुर्खाइम ने भी इस उपमा का प्रयोग जगह-जगह पर किया है। रेडक्लिफ ब्राउन ने संरचना संबंधी जो विचार थे वो किससे ग्रहण किए थे? ये दुर्खैम जी से ग्रहण किए थे। इवांस प्रिचर्ड फोर्टिस फोर्ड ने रेडक्लिफ ब्राउन का अनुसरण करते हुए समाज के अन्य पक्षों तथा उसके राजनीतिक संरचना के संबंध में बात की थी। ठीक है, दूसरी ओर फ्रांसीसी जो संरचनावादी है क्लाउड लेवी स्ट्रॉस, इन्होंने संरचना की अवधारणा को एक नया आयाम देने का प्रयास किया। लेवी स्ट्रॉस के लिए संरचना का जो स्वरूप होता है वो क्या होता है? अमूर्त होता है एवं विश्लेषणात्मक होता है। रेडक्लिफ ब्राउन की नज़र में संरचना क्या है? तो ये एक अमूर्त कल्पना होगा, एक अनु अनुभववासित कल्पना मानी जाती है। समाज का कौन सा सिद्धांत HERBERT SPENCER ने दिया था? तो हम लोग अभी तक जान गए हैं कि उद्विकासीय सिद्धांत दिया था। ठीक है, उन्होंने उद्विकास का सर्वप्रथम प्रयोग जो था वो 1859 में जीवों के विकास को समझने के हेतु किया था। सामाजिक विज्ञानों के क्षेत्र में इस अवधारणा का प्रयोग प्रयोगकर्ता HERBERT SPENCER रहे हैं। उतने उ-, उन्होंने उद्विकास की व्याख्या करते हुए लिखा कि उद्विकास पदार्थ का एकीकरण तथा गति का अपव्यय है। इस प्रक्रिया में पदार्थ एक अनिश्चित एवं असंबद्ध समानता से निश्चित एवं सुसंबद्ध जो विभिन्नता है उसकी ओर अग्रसर होता है। ठीक है, इसके संदर्भ में बात की थी। अनइम्पॉर्टेंट फैक्ट्स की तरफ देखें तो उद्विकास की जो धारणा है इसका प्रयोग मार्गन ने विवाह और परिवार के संदर्भ में किया था। टाइलर ने धर्म अगस्त कॉम्ट ने दर्शन, हेडन ने कला, लेवी ब्रूहल ने तर्क और स्वयं स्पेंसर जी सभ्यता के विकास को समझने के इसमें प्रयास करते हैं। नेक्स्ट है कि HERBERT SPENCER ने अनुसरण किया है। किसका अनुसरण किया है? वे उद्विकासीय पद्धति का अनुसरण करते हैं। सामाजिक उद्विकास की अवधारणा किनकी है? HERBERT SPENCER है। समाज का सावयविक दृष्टिकोण कौन देखते हैं? HERBERT SPENCER देखते हैं। इसमें उन्होंने प्राणीशास्त्रीय खोजों के आधार पर अपने तथ्य को प्रकट किया है। ठीक है, उन्होंने समाज को सावयव के तरह देखा है। जीव, जैसे जीवित शरीर क्या होता है, जीवित शरीर का जो विभिन्न अंग है वो एक शरीर को मदद करता है, उसी प्रकार से समाज का जो विभिन्न है वो समाज को सही ढंग से, सुचारू ढंग से चलाने के लिए हेल्प करता है। किसने समाज का सावयवी सिद्धांत दिया है? तो HERBERT SPENCER दिए हैं। वो सिद्धांत जो समाज को मानव शरीर से जोड़ता है वो कौन सा सिद्धांत हो जाएगा? सावयवी सिद्धांत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने समाज का वर्गीकरण संघर्षशील एवं औद्योगिक के रूप में किया है? तो HERBERT SPENCER जी ने किया है। ठीक है, समाज में सामाजिक उद्विकास का विवेचन किनके द्वारा किया गया? HERBERT SPENCER जी के द्वारा किया गया है। उन्होंने इसके संदर्भ में बात की है। यहाँ पे बोला गया है कि कौन सा वर्गीकरण HERBERT SPENCER के नाम के साथ जुड़ा हुआ है? तो सैनिक समाज, औद्योगिक समाज, ये जो बात है, क्योंकि HERBERT SPENCER ने समाज को दो भागों में बांटा है। HERBERT SPENCER ने समाज के दो भाग बताए हैं, वे दो भाग कौन-कौन से हैं? सैनिक समाज एवं औद्योगिक समाज। और टॉनिज महोदय जो है वो समाज का वर्गीकरण गेमिनसॉफ्ट और गेसेलसॉफ्ट के रूप में करते हैं। इमाइल दुर्खम यांत्रिक समाज और सहज एकता समाज के बारे में तथा सावयविक एवं आंगिक समाज के बारे में। हेनरी मैन ने एशियंट लॉ में प्रस्तुति और अनुबंध की इसके संदर्भ में व्याख्या की है। I hope आप लोगों को आज की क्लास हेल्पफुल लगी होगी। इसी प्रकार से आप लोग बने रहिए। कल के क्लास में हम लोग कवर करेंगे एमाइल दुर्खाइम और मैक्स वेबर से रिलेटेड क्वेश्चंस को। और आज को जो आपको क्वेश्चन पूछा गया है कि दास कैपिटल की रचना किस वर्ष की गई है, इसका आंसर आप लोग जरूर पिन कीजिए। मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।